हेलो students, आज हम देखने वाले हैं बोर्ड प्रैक्टिस एग्जामिनेशन पेपर है मेरे पास, जो कि subject science and technology first का है, जिसको science वन कहते हैं हम, क्लास टेंथ के लिए है। स्टूडेंट, ये दो आवर का पेपर है और फोर्टी मार्क्स इसके लिए दिए जाते हैं। ओके, तो इसमें पूरा मैं एक्सप्लेनेशन और क्वेश्चन के आंसर भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो पूरा देखिएगा। अगर पसंद आता होगा तो अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, और मेरे प्लेलिस्ट बहुत सारे है उसको चेकआउट कर सकते हो आप। देखो स्टूडेंट, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन में है कि ऑल क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। नीट एंड लेवल डायग्राम जहां पर भी इंपॉर्टेंट लगे आपको ड्रॉ करनी है। Start every new main question on separate page. अगर नया क्वेश्चन स्टार्ट होगा, वन खत्म हो गया और क्वेश्चन टू चालू हो गया, तो आपको नया पेज ही यूज करना पड़ेगा। Figures on the right indicates mark, ये मार्क्स डिनोट करते हैं। और for each multiple choice questions only first answer will be considered. कोई स्टूडेंट क्या करते हैं, फर्स्ट पहले लिखते हैं, फिर उसके बाद दूसरा ऑप्शन, फिर तीसरा भी लिख देते हैं। तो जो पहला उन्होंने लिखा था वही कंसिडर किया जाएगा। और उसके बाद एक right answer for each M C Q with option number. इसको पूरी तरह से सॉल्व करना नहीं है, सिर्फ आपको ऑप्शन ही लिखना है। आया समझ में? तो देखेंगे हम पेपर का आपको पैटर्न भी समझ में आ जाएगा, मैंने उस टाइप से सॉल्व भी किया है। देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन फर्स्ट ए है, write the correct alternative. Five questions है, फाइव मार्क्स के लिए। A solution of blank in water is blue in colour. So इसका answer C U S O four चाहिए, कॉपर सल्फेट। इसका सॉल्यूशन जो है वो वाटर के अंदर ब्लू कलर का होता है। फिर आयरन सल्फेट, ये ब्लूइश ग्रीन कलर है, और ये दोनों कलरलेस सॉल्यूशन है। Z N S O four जिसको जिंक सल्फेट बोलते हैं, और ये है एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है। तो blue colour C U S O four ये याद रखना है। उसके बाद है if 220 volt potential difference is applied across an electric bulb, a current of 0.45 ampere flows in the bulb, what must be the power of the bulb. तो स्टूडेंट इसको थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा हमको। मैंने देखो आंसर की बनाई हुई है, आंसर की में मैंने थोड़ा बोर्ड पैटर्न के जैसा ही यूज़ किया है। अब उसमें कम ज़्यादा तो थोड़ा हो सकता है, क्योंकि अलग-अलग students की अलग-अलग पसंद होती है कि कौन से टाइप से हम सॉल्व करें। तो उसके लिए क्वेश्चन वन ए मैंने इसको फिल इन द ब्लैंक्स के टाइप में लिखा था, ये बताने को कि बहुत से स्टूडेंट ऐसा लिखते हैं, बट प्रॉपरली ये है कि one A C U S O four. Second का आंसर भी ए है, 99 वैट। ये कैसे आया कि पावर का फॉर्मूला है पी डी यानी potential difference into I, so two twenty into zero point four five, तो इसको सॉल्व करोगे तो 99 वैट इसका आंसर आएगा। और दूसरी बात, करंट इलेक्ट्रिसिटी या इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इस लेसन में भी ये क्वेश्चन एक्सरसाइज में प्रेजेंट है। ओके, उसके बाद हम थर्ड देखेंगे कि dash C O double bond है और ओ एच है, तो ये कौन सा ग्रुप है? तो स्टूडेंट ये कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप कहलाया जाता है, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन फोर्थ है, when an object is placed as 2 f1 of a convex lens its image form. अब पेज नंबर 180 पर आपको टेबल मिल जाएगा चैप्टर 7 के लेंसेज में कि अगर कोई ऑब्जेक्ट कॉन्वेक्स लेंस के सामने टू एफ वन यानी उसकी फोकल लेंथ के डबल अगर प्रेजेंट होगा तो एट टू एफ टू उसकी इमेज फॉर्म होती है। तो इसका answer B at two F two होना चाहिए। The halogen which is liquid at room temperature, so bromine ऐसा लिक्विड है, सॉरी ऐसा मेटल है कि जो लिक्विड है और ब्रोमाइन हेलोजन भी है, क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन है ना, तो ब्रोमाइन ये है लिक्विड रूम टेम्परेचर पर। तो स्टूडेंट ये थे फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर, ओके। उसके क्वेश्चन मैंने आपको अभी बताए भी थे। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन फर्स्ट बी देखेंगे हम, answer the following, find the odd one out. तो फ्यूज वायर है, एमसीबी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर बोलते हैं इसको, रबर ग्लोव्स और जनरेटर। तो स्टूडेंट फ्यूज वायर, एमसीबी और रबर ग्लोव्स ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी से हमको बचाते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। इसका मतलब वो सर्किट को क्या करते हैं, फ्लो बंद करते हैं इलेक्ट्रिक का या प्रिवेंट करते हैं हमको। और जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी बनाता है, है ना, तो इसका आंसर जनरेटर होना चाहिए। मैंने रीजन भी लिखा हुआ है कि generator others break the flow of electricity, दूसरे जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो जो है ब्रेक कर दे। फिर है कंप्लीट द कोरिलेशन भी पूछ सकते हैं 1 मार्क्स के लिए। सो क्लोरीन है 287, तो ये है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इसका मतलब इसका भी हमको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ही चाहिए। तो फ्लोरीन का है 27, ठीक है। यहाँ पर पहला पेज खत्म होता है, यहाँ से मैंने स्टार्ट किया था। एक बार क्वेश्चन बता देता हूँ आपको, ये थे कुछ क्वेश्चंस, उसके बाद ये वो क्वेश्चंस थे और मैंने डायरेक्ट आंसर लिखे हैं, मैंने इसके क्वेश्चन लिखे नहीं है क्योंकि मैं बोर्ड पैटर्न के पेपर के टाइप से सॉल्व करने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। सो ये था क्वेश्चन फर्स्ट के आंसर और ये क्वेश्चन बी के आंसर है। अभी इसके कुछ एक्सप्लेनेशन करना बाकी है। थर्ड क्वेश्चन है student, match the pair. So escape velocity है, ये भी 1 मार्क्स के लिए ही है। सो एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला है option B under root twice G M upon R, और ग्रेविटेशनल फोर्स का है first G M one M two upon R square, जहां पर जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, M one mass of first object, M two mass of second object, कभी कभी है मास ऑफ अर्थ भी रहेगा, upon R means distance between two object और रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है।
तो बी और ए ये दोनों ऑप्शन होने चाहिए थे। फोर्थ है the true और फॉल्स पर है ये, the escape velocity on the moon is less than that of earth. Moon की जो एस्केप वेलोसिटी है वो अर्थ से कम है, तो मून का ग्रेविटेशनल फोर्स ये कम है अर्थ के अकॉर्डिंग, तो एस्केप वेलोसिटी भी कम ही लगनी चाहिए, है ना। तो वैसे तो ये ट्रू है, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है पूरी तरह से। फिर फिफ्थ क्वेश्चन है write the structural and molecular formula of benzene. तो बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स है, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखा मैंने सी सिक्स एच सिक्स, और उसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला इस टाइप में है, हेक्सागोनल है, डबल सिंगल बॉन्ड अल्टरनेट है और एक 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 एच इनको लग कर है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने रेड में जो किए हैं लिखे हुए वो मार्क्स है, उतने मार्क्स के वेटेज का एक क्वेश्चन है। तो देखो स्टूडेंट, ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन जिसको हमने सॉल्व कर दिया, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। उसके बाद चलो देखेंगे हम second A, give scientific reason any two, तीन क्वेश्चन है, उसमें से कोई भी दो सॉल्व करना है, टू मार्क्स ईच का वेटेज ये रखता है क्वेश्चन। रीजन देना है हमको कि फर्स्ट का है elements belonging to same group have same valency, तो उसका रीजन लिखा है मैंने कि the valency of an element is determined by the number of valence electron in the outermost shell of an atom of an element. Valency का मतलब क्या होता है कि लास्ट में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन बचे हैं या कितने चाहिए, उसको बोलते, बोला जाती है उसके वैलेंसी, ठीक है। और all the elements in the group have the same number of valence electron. एक ग्रुप में जो भी एट, uh, एलिमेंट्स प्रेजेंट है उनके आउटरमोस्ट ऑर्बिट में same number of valence electron present है और इसलिए उनकी वैलेंसी सेम ही होनी चाहिए। हेंस जो स्टेटमेंट हमको दिया था elements belonging to the same group have same valency, तो ये टू मार्क्स का क्वेश्चन था। सेकंड क्वेश्चन है कि the sun is seen on the horizon, the sun is seen on the horizon a little before the sunrise even after sunset. अचानक सनसेट के एक दो मिनट तक और सनराइज के एक दो मिनट पहले, सनराइज सनसेट के एक दो मिनट बाद, सनसेट के एक, एक दो मिनट पहले जब हॉरिजॉन पर सन नहीं होता, नीचे आ जाता है, तो हमको सन फिर भी हॉरिजॉन पर ही दिखता है। तो उसका रीजन क्या हो सकता है? So when the sun is somewhat below the horizon, जब सन हॉरिजॉन के नीचे चला जाता है, its light rays able to reach us along a curve path due to their refraction. Earth का एटमॉस्फेयर है, अर्थ के एटमॉस्फेयर से क्या होता है, वो नॉर्मल की तरफ बेंड होता है लाइट रे, है ना, और बेंड जब हुआ तो वो बेंड हुई हुई लाइट अपने आईज में पहुंचती है और अपने को ऐसा लगता है कि सन वहां पर प्रेजेंट है, ठीक है। Hence the apparent position of the sun appear slightly higher than the actual position. जो एक्चुअल पोजीशन थी सन की हॉरिजॉन के नीचे, वो हमको नहीं लगती, हमको लगता है कि हॉरिजॉन के ऊपर ही है सन। तो वो एक्चुअली हम क्या देख रहे हैं, सिर्फ अर्थ की इमेज देख रहे हैं, ओरिजिनल, सॉरी अर्थ की बोला मैं, सन की इमेज देख रहे हैं, ओरिजिनल सन वहां पर नहीं है, उससे थोड़ा सा नीचे है।
इसका एग्जाम्पल फिश भी आप बोल सकते हो कि पानी में जो फिश है वो नीचे रहती है बट हमको थोड़ा ऊपर दिखती है। स्विमिंग पूल का पानी हमको कम दिखता है, ऐसा लगता है ज़्यादा गहराई नहीं होगी, बट एक्चुअली वो उससे ज़्यादा गहरा होता है। ओके, तो ये किसके वजह से होता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट की वजह से। और थर्ड जो पॉइंट रहता है वो जैसे कि वैसे वो रीजन का जो लाइन है, गिव साइंटिफिक रीजन वाला क्वेश्चन, वो सीधी सीधी लाइन दे देनी चाहिए आपने कि therefore the sun is seen on the horizon a little before sunrise और सनसेट। तो ये क्वेश्चन देखो आप, यहाँ पर आपको टेक्निक समझ में आ रही होगी कि पहले थोड़ा उसका कोई लॉ होगा तो वो लिखो, इस लॉ में ये रीजन कैसे फिट बैठता है वो लिखो, दूसरा पॉइंट। और तीसरा पॉइंट जो हमारी लाइन है क्वेश्चन की, वो लाइन जैसे कि वैसे लिखो, आपको पूरी तरह से गिव साइंटिफिक रीजन के मार्क मिल जाएंगे। ठीक है, इसके साथ क्वेश्चन थर्ड भी देख लेंगे हम कि grills of doors and windows are always painted before they are use. जब हम डोर्स और विंडोज इनके ग्रिल्स वगैरह यूज करते हैं तो उनको हमेशा पहले पेंट करते हैं यूज करने के पहले, तो क्यों करते हैं? So iron reacts with moist air and deposit of reddish substance called rust forms on it. जो आयरन होता है वो मॉइस्ट एयर से क्या करता है? रिएक्ट करता है और रेडिश कलर का सब्सटेंस हमको देता है। ठीक है, उसको रस्ट कहते हैं हम। So rusting is the degradation of iron due to reaction with moist air. तो रस्टिंग की डेफिनेशन ही लिख दिया हमने कि रस्टिंग क्या है, आयरन का डिग्रेडेशन है, आयरन सड़ना है एक हिसाब से, due to the reaction with moist air. जो मॉइस्ट एयर है उसके साथ रिएक्शन करके आयरन क्या करता है, रस्ट होता है। Due to rusting iron becomes weaker and loses its lustre. उसकी आयरन क्या होता है, रस्ट अगर हो गया तो उसकी चमक भी चली जाती है और वो वीक हो जाता है। और हम आयरन के ग्रिल्स वगैरह क्यों यूज कर रहे हैं, उसकी स्ट्रेंथ के लिए यूज कर रहे हैं ना। हमको आयरन क्यों चाहिए, स्ट्रेंथ चाहिए, और रस्टिंग से उसकी स्ट्रेंथ ही नहीं रह रही, तो फिर हमने क्या करना चाहिए, to prevent iron from rusting a coating of oil और paint is applied on it. Paint या ऑयल या ग्रीज वगैरह हम यूज कर सकते हैं, बट ऑयल या ग्रीज ये तो चिकना होता है या तो फिर स्टिकी होता है, चिपकता है, और पेंट थोड़ी चिपकेगा वो सूखने के बाद तो फिर वैसे ही उसको एक, एक जान के जैसा ही हो जाता है। सो इसलिए हम लॉन्गर प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, पेंट यूज करते हैं। Hence grills of doors and windows are always painted before they are use. वो यूज करने के पहले हम कभी भी उसको पेंट करते हैं। तो होप करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। आप वीडियो बीच बीच में पॉज करके लिखते जाओ, मैं आपको बता तो रहा हूँ, बस रुका देना, स्क्रीनशॉट ले लेना तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। और अगर कोई क्वेश्चन समझा नहीं तो फिर से रिपीट देखना, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन सेकंड बी है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस है, एनी थ्री है इसमें, सिक्स मार्क के लिए यानी कि टू टू मार्क्स के लिए है। फाइव क्वेश्चन है, अपन फाइव भी देख लेंगे, उसमें से कोई भी थ्री आपको सॉल्व करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, if the speed of light in a medium is 1.5 into 10 raised to power 8 meter per second, what is the absolute refractive index of the medium? So C देकर है, ये है speed of light in air 3 into 10 raised to power 8 meter per second. तो उसका फॉर्मूला हम यूज अगर किए तो सॉल्व हो जाएगा ये ऑप्शन। वेलोसिटी देकर है v 1.5 into ten raised to power 8, speed of light in air भी चाहिए था यहाँ पर, कोई प्रॉब्लम नहीं। C is equal to three into ten raised to power eight. So refractive index जिसको एन कहते हैं हम, वो क्वेश्चन मार्क है, ये भी क्वेश्चन एक्सरसाइज में है प्रेजेंट। देखो स्टूडेंट, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला है speed of light in air upon speed of light in medium, या तो वेलोसिटी ऑफ लाइट बोलो, स्पीड वेलोसिटी सेम है फिलहाल में। सो वैल्यूज पुट किए, three ten raised power eight cancel हो गए, three upon one point five answer आया, one point five two jar three होता है। सो एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसका क्या है, मीडियम का टू। ओके, तो ये क्वेश्चन का आंसर था। होप करता हूँ आपको क्वेश्चन टू बी का आंसर समझ में आया होगा। उसके बाद क्वेश्चन सेकंड है, draw neat label diagram froth flotation method. Froth flotation method की डायग्राम निकालनी है। स्टूडेंट जहां पर भी डायग्राम की बात आई वहां पर पेंसिल का ही यूज होना चाहिए, जो कि मैंने यूज की है पेंसिल। देखो स्टूडेंट, हमने देखा था कि एजिटेटर रहता है, एजिटेटर वो घूमते रहता है, इसमें ऑयल वगैरह यूज करते हैं, ठीक है। So water and pine oil यहाँ पर यूज किया गया है। जैसे एजिटेटर घूमेगा वैसे इसमें क्या च-, क्या तैयार हो गए, बबल्स, और उस बबल्स में जैसे कि कॉन्सेंट्रेटेड सल्फाइड ओवर है तो वो ओवर क्या है, हाइड्रोफोबिक, इसलिए ये ऑयल से मिक्स हो गया। और जो गैंज पार्टिकल है वो हाइड्रोफिलिक, ये पानी से मिक्स होने के बाद भारी हो गया और नीचे बैठ गया और अलग से सेपरेट गैंज पार्टिकल निकल गया और अलग से सेपरेट ओवर, यानी यहाँ पर कॉन्सेंट्रेटेड सल्फाइड ओवर की बात कर रहे हैं हम, तो वो हो गया। और ये है फ्रॉथ, फ्रॉथ मतलब बबल्स, फेस, झाग जिसको बोलते हैं हम, तो इसलिए इसको फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड कह रहे हैं कि पानी के ऊपर फ्रॉथ ये फ्लोट कर रहा है। ओके, और ये बीच बीच में एजिटेटर में एयर सप्लाई भी देते हैं जिससे इसमें से एयर निकले जो बबल्स तैयार होने में हमको हेल्प करेगी। ओके, और ये है उसका मोशन ऊपर के रॉड में। तो ये अच्छी तरीके से आप याद रखो क्योंकि डायग्राम पूछते हैं। इसके पिछले जो 2022 का बोर्ड पेपर था उसमें विल्फ्ली टेबल मेथड के बारे में पूछा था, ठीक है, तो इस बार हो सकता है कि ये पूछ ले। उसके बाद में क्वेश्चन थर्ड है, what is acceleration due to gravity, what its formula. Acceleration due to gravity क्या है और उसका फॉर्मूला क्या है। देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन अच्छी तरीके से पढ़ लेना चाहिए हमको और उसी हिसाब से हमको क्वेश्चन के आंसर भी सॉल्व करना चाहिए। और एक हिसाब से उन्होंने सिर्फ डेफिनेशन पूछे और फॉर्मूला पूछे, तो वही जो उन्होंने मांगा वो हमको, जो हमको उन्होंने मांगा है वो हम उनको देंगे। थर्ड क्वेश्चन का आंसर देख रहे हैं हम। The acceleration produced in a body due to the gravitational force of the earth is called as acceleration due to gravity.
ग्रेविटेशनल फोर्स के वजह से कोई बॉडी पर, कोई ऑब्जेक्ट पर जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है उसको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहते हैं। और एक्सेलरेशन मतलब क्या है? स्पीड में ज्यादा होना। डिक्लरेशन मतलब स्पीड में कम होना। जैसे एक्सेलरेटर, हमारे गाड़ी को एक्सेलरेटर रहता है, ऐसे ऐसे घुमाए के गाड़ी भागती है, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, उसको एक्सेलरेट कर रहे हो, बढ़ा रहे हो। और कम अगर करोगे तो डिक्सेलरेट बोलेंगे हम, ठीक है, उसको निगेटिव एक्सेलरेशन भी कहते हैं। तो ये एक्सेलरेशन की डेफिनेशन है, तो sorry acceleration due to gravity की डेफिनेशन है, और उसको हम जी से डिनोट करते हैं, G is equals to G M upon R square. यहाँ पे स्टूडेंट उसका आंसर खत्म हो गया, बट आपको एक्स्ट्रा एक्सप्लेन करना है तो आप ये सिंबल्स को डिनोट भी कर सकते हैं कि जहां पर where G is acceleration due to gravity, capital G is gravitational constant, M capital वाला मास ऑफ अर्थ और आर रेडियस ऑफ अर्थ। दूसरी बात, यहाँ पर कहीं पर भी मास ऑफ ऑब्जेक्ट का फॉर्मूले में कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं किया गया, यूज नहीं किया गया है। इसका मतलब क्या है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ये जो है ये मास ऑफ ऑब्जेक्ट पर डिपेंड नहीं है। इसलिए अगर आप फीदर यानी छोटा सा एक आधे पंछी का पर भी फेंकोगे और उ-, 10-15 किलो का एक आधा रॉक या पत्थर भी फेंकोगे अगर वैक्यूम में, तो वो सेम स्पीड से सेम एक्सेलरेशन से ही जमीन पर सेम टाइम पर गिरेंगे, ठीक है। तो ये भी एक्सप्लेन आपको टेक्स्ट बुक में किया हुआ है। ये, ये क्वेश्चन थर्ड का आंसर था। उसके बाद है question fourth, state the right hand thumb rule with diagram. तो यहाँ पर भी हमको डायग्राम निकालनी ही पड़ेगी। सो ये है राइट हैंड थंब रूल, ये है राइट हैंड, इसके है कर्ल फिंगर्स, ये है ऊपर थंब, ये है इलेक्ट्रिक करंट को डिनोट करता है हमारा थंब, और ये जो कर्ल फिंगर्स है ये किसको बताते हैं, मैग्नेटिक फील्ड को। यानी मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से ऐसी जा रही है तो कर्ल फिंगर का जो थंब है हमारा हैंड का वो दिखा रहा है इलेक्ट्रिक करंट को। So imagine that you have held the conductor in your right hand. Suppose तुमने एक कंडक्टर, कंडक्टर यानी वायर वगैरह पकड़ा हुआ है राइट हैंड में, such a way that your thumb points in the direction of current. Suppose direction of current ऐसे जा रहा है ऊपर की तरफ, then the then turn your fingers around the conductor. जब फिर क्या करो, कंडक्टर ये सपोज ये वायर है, यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है, तो इसको ऐसे पकड़ो और ये थंब बताओ, तो ये जो थंब है ये क्या बता रहा है, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, और ये क्या बता रहा है, magnetic lines of force. So then turn your fingers around, the direction of the fingers is the direction of magnetic lines of force. ठीक है, तो ये था क्वेश्चन टू बी का फोर्थ का आंसर। आपको बीच बीच में अगर मुझे याद रहा तो मैं क्वेश्चंस डाल भी दूंगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं।
उसके बाद में स्टूडेंट क्वेश्चन फिफ्थ है और ये भी टू मार्क्स के लिए ही है। Distinguish between absolute humidity and relative humidity. तो इसके दो पॉइंट्स ही बताए गए हैं। अब मैंने इसमें इसको ये पेपर को सॉल्व करने में digest plus text book plus खुद के वर्ड्स, ये तीनों का भी यूज करके कम से कम लाइंस में, यानी मार्क्स के हिसाब से कम मार्क्स का होगा तो कम पॉइंट्स में उसको पूरी तरह से मैंने कन्वर्ट करने की कोशिश की है, इसलिए मेहनत ज़्यादा हुई है मेरी, तो इसलिए आपका सपोर्ट मुझे चाहिए ही होता है वीडियोस में। तो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और रिलेटिव ह्यूमिडिटी इनका डिफरेंस पूछा गया है। तो एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की पहले हम डेफिनेशन देखेंगे कि absolute humidity is the mass of water vapour present in a unit volume of air. दिए हुए यूनिट वॉल्यूम ऑफ एयर में कितना mass of water vapour present है उसको कहते हैं एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या है, एक रेशो है सिर्फ कि relative humidity is the ratio of mass of water vapour. ये किसका रेशो है, mass of water vapour in given volume of air, यानी कि absolute humidity, to the mass of water vapor required to saturate the same volume of, oh, sorry, volume of air at given temperature. जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है वो रेशो है, किसका रेशो है, किसका डिवीजन है, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी का अपॉन कितना वाटर वेपर चाहिए था उस एयर को सैचुरेट होने में। सैचुरेट होने मतलब ड्यू पॉइंट तक पहुंचने में, ओके, जहां पर क्या चालू हो जाएगी, ड्यू चालू हो जाएंगे, ओके। उसके बाद है क्वेश्चन, अ, में एक एक पॉइंट हो गया, दो दो पॉइंट देना पड़ेगा टू मार्क्स के लिए, इसलिए कम से कम दो पॉइंट तो भी चाहिए ही। सेकंड है it is commonly express in kilogram per metre cube, इसको यूनिट है किलोग्राम पर मीटर क्यूब का, बट रिलेटिव ह्यूमिडिटी ये एक रेशो होने की वजह से इसको कोई भी तरह का यूनिट नहीं है, क्योंकि रेशो को यूनिट नहीं होता, so it does not have unit. So question second भी के आंसर हमने देखे स्टूडेंट। उसके बाद क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन थर्ड के क्वेश्चन मैं एक बार बता देता हूँ। आंसर द फॉलोइंग है, एनी फाइव है और फिफ्टीन मार्क्स के लिए है, यानी कि एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का वेटेज रखता है, तो यहाँ पर क्वेश्चन का तुमको जो आंसर लिखना पड़ेगा वो थोड़ा सा ज़्यादा लिखना पड़ेगा, ये बात आप याद रखो। क्वेश्चन फर्स्ट है, उसमें स्टेट द फॉलोइंग लॉज, तीन लॉ एक्सप्लेन करना है, नहीं सिर्फ स्टेट करना है। देखो क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है हमको, सिर्फ बताना है वो लॉज कौन से है। तीन लॉ यानी कि एक एक मार्क के लिए तो होगा ही है। उसमें फर्स्ट क्वेश्चन है डोबेराइनर लॉ ऑफ ट्रायड्स, तो ये है Dobereiner law of triad. When three elements arrange in increasing order of atomic mass, then the atomic mass of middle element is approximately equal to the mean of atomic masses of other two elements. जब एलिमेंट्स या इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अरेंजमेंट में अगर अरेंज किए जाए तो जो तीन कंटिन्यूअसली एलिमेंट्स आएंगे तो उसमें का जो मिडल है वो एलिमेंट का मास कितना रहेगा, अप्रोक्सीमेटली इक्वल रहेगा जो बचे वाले टू है उनके मास के मीन के इतना, यानी कि ये दोनों की प्लस करो फर्स्ट और थर्ड की, डिवाइडेड बाय टू करो तो अप्रोक्सीमेट मिडल वाले के इतना मास आ जाएगा। तो स्टेट ही करना था इसलिए स्टेट ही किया हमने, सिर्फ लिखा है। सेकंड है उसमें Newlands law of octave. So when ये इस, इन्होंने भी मास पर ही यानी एटॉमिक मास पर ही ज़्यादा फोकस किया था कि when the elements are arrange in an increasing order of their atomic masses the properties of eighth element are similar to those of first. देखो फर्स्ट जो टू लाइंस है वो सेम ही है, increasing order of atomic masses. तो जो एट्थ एलिमेंट यहाँ वहां पर कितना मिडल एलिमेंट बाकी के टू के मीन के इतना, यहाँ पर जो एट्थ एलिमेंट है वो रिपीट बताता है प्रॉपर्टी फर्स्ट की इतनी, यानी कि जो एट्थ है वो फर्स्ट के जैसा प्रॉपर्टी, नाइन्थ है वो सेकंड के जैसे, टेंथ जो है वो थर्ड के जैसे, ऐसे प्रॉपर्टीज वो बताते हैं। ये न्यूलैंड्स इन्होंने खोजा था, डिस्कवरी इसकी की थी। थर्ड है Mendeleev's periodic law. The physical and chemical properties of elements are periodic function to their atomic masses. तो मेंडलीव इन्होंने भी एटॉमिक मास पर ही फोकस किया था। उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि the physical and chemical properties of elements are in a periodic function to their atomic masses. यानी कि इन्होंने भी एटॉमिक मास पर ही फोकस किया था कि जो भी फिजिकल प्रॉपर्टी है, जो भी केमिकल प्रॉपर्टी है, ये एटॉमिक मास पर ही डिपेंड करती है। एटॉमिक मास चेंज तो उसके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज भी चेंज होते हैं, ये उन्होंने बताया था। इसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन सेकंड है, explain the following factors affecting the value of G. जो ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं हम, तो उस पर ये नीचे तीन है, shape of earth, altitude, depth below the earth surface. यहाँ पर हमको टेक्स्ट बुक में अलग देकर है, शेप ऑफ अर्थ मतलब हमको देकर रेडियस ऑफ अर्थ, एल्टीट्यूड मतलब देकर है हमको हाइट, और डेप्थ तो डेप्थ ही देकर है, ठीक है। तो नाम चेंज है, कभी कभी क्या करते हैं ये आपको आपके वर्सेटिलिटी चेक करते हैं कि अब आपको कितना समझ में आया लेसन वगैरह क्वेश्चन या टॉपिक, तो वो चेक करने में थोड़े ये वर्ड से खेलते हैं, अलग अलग वर्ड्स यूज करते हैं, तो आपको भी ध्यान में रखना चाहिए। तो देखो स्टूडेंट ये थ्री मार्क्स के लिए, इसमें भी तीन तीन है, और हमने देखे थे कि effects of factors on G जो हमारे टेक्स्ट बुक में भी है, उसका ही यूज करके मैंने इसके आंसर्स लिखे कि factors affecting the value of G, gravitational के जो ऊपर है कौन से कौन से फैक्टर्स का इफेक्ट पड़ता है। तो फर्स्ट देखा हमने शेप ऑफ अर्थ जो उन्होंने दिया है। So the radius of earth is largest at the equator and smallest at the poles. हमारी जो अर्थ है वो ऑरेंज के जैसी है, पोल से चिपकी हुई है और इक्वेटर में थोड़ी फूगी हुई है, ठीक है, जैसे कि ऑरेंज। तो इसलिए उसकी रेडियस लार्जेस्ट है इक्वेटर पे और स्मॉलेस्ट है पोल्स पर। Thus the Value of G is highest 9.832 at the poles, poles पर ज़्यादा है, फिर कम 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 होते होते इक्वेटर पे सबसे कम है, एट द पोल्स ज़्यादा है पोल्स पर, and lowest 9.78 at the equator. So value of G ज़्यादा, सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, पोल्स पर, और सबसे कम कहाँ पर है, ये इक्वेटर पे, ठीक है। उसके बाद सेकंड है एल्टीट्यूड, जिसको हम हाइट भी कहते हैं, इसलिए मैंने ब्रैकेट में हाइट भी लिखा। आपने थोड़ा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन अगर लिखे तो जो आपके एग्जामिनर होते वैल्यू है और बोलते हैं शायद उनको वो चेक जो करते हैं, वैल्यूएशन जब करते हैं, आपको मार्क्स जब देते हैं, तो उन पर एक्स्ट्रा इंप्रेशन पड़ता है अगर आपने और ज़्यादा वर्ड्स का यूज़ किया तो। ओके, सो एल्टीट्यूड का क्या फर्क है? As we go above the earth surface, जैसे हम अर्थ के सरफेस के ऊपर जाएँगे, the value of R increases and the value of G decreases. जैसे आप ऊपर ऊपर जाओगे तो जैसे radius, value of R means radius increase हो रही है तो वैल्यू ऑफ जी भी डिक्रीज होंगी। और थर्ड है depth below the earth surface, तो डेप्थ के हिसाब से क्या होगा, the value of G decreases as we go deep inside. जैसा आप अंदर अंदर जाओगे तो भी वैल्यू ऑफ जी ये कम ही होगी। अब ये कम क्यों होगी? Because value of M, M मतलब mass of earth also decreases with depth. उस पर जो एक्स्ट्रा, अ, फोर्सेस है वो फोर्सेस क्या हो जाएँगे, कम कम होते जाएँगे, ठीक है। तो इसको एक्सप्लेन तो अब ज़्यादा नहीं करेंगे हम। उसके बाद है क्वेश्चन थर्ड, ये वर्ड प्रॉब्लम पर बेस्ड है जो एक्सरसाइज में है भी, कि an object kept 60 centimetre from a lens gives a virtual image of 20 centimetre in front of the lens. एक ऑब्जेक्ट है जो लेंस के 60 सेंटीमीटर दूर रखा हुआ था। अब याद रखो स्टूडेंट, कार्टेशियन साइन कन्वेंशन में कि हम ऑब्जेक्ट कभी भी लेंस के लेफ्ट साइड ही रखते हैं, जिसको हमने निगेटिव डिनोट किया था। ओके, वो इमेज जो क्रिएट कर रहा है वर्चुअल है, ठीक है, तो वो 20 सेंटीमीटर की है। वर्चुअल और रियल में क्या फर्क है? रियल मीन्स एक्चुअली रेज अगर जा रहे होंगे तो रियल, और रेज की रिफ्लेक्शन जा रही होंगी तो वर्चुअल, ठीक है। जैसे ये लेंस होंगी, ये है उसका प्रिंसिपल एक्सिस, ये है फोकस, ये है फोकल लेंथ, यानी ये फोकल लेंथ, ये फोकस। उसके बाद में यहाँ पर ऑब्जेक्ट आप रख रहे हो, ओके, इसको पोल बोलते हैं, मैंने फोकस बोला था। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट रखते हैं, अगर ये लाइंस अगर डायरेक्ट मीट हो रहे होंगे तो रियल इमेज, अगर सिर्फ इसका रिफ्लेक्शन आ रहा होगा तो वर्चुअल इमेज, ठीक है। So what is the focal length of lens, वो लेंस की फोकल लेंथ कितनी है, एंड इट इज कॉन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग। तो ये कॉन्वर्जिंग लेंस है या डाइवर्जिंग लेंस है, ये पूछा गया है। कॉन्वर्जिंग मीन्स कॉन्केव लेंस और डाइवर्जिंग मीन्स कॉन्वेक्स लेंस ये होता है। चलो उसका भी आंसर हम देख लेंगे।
सो यहाँ पर यू देकर है हमको माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर, यानी कि डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट। वी देकर है height of image minus twenty centimetre, क्योंकि अब ये वर्चुअल है इसलिए उधर उसी साइड इमेज क्रिएट होंगी। सो फोकल, अ, फोकस पूछा है, so one by F is equals to one by V minus one by U, values put out किए हमने तो वो आएगा minus one by thirty, means focus कितना आएगा माइनस थर्टी सेंटीमीटर, जिसको फोकल लेंथ कहेंगे हम, है ना। So the focal length of lens is F minus thirty centimetre. और देखो एक, एक ही फ्रेम में बैठना चाहिए, इस तरह से मैं रखता हूँ। एज एफ इज निगेटिव, ये जो फोकस है ये निगेटिव है, इट्स डाइवर्जिंग लेंस। अगर फोकस निगेटिव होगा तो वो लेंस डाइवर्जिंग होगा, ये बात आप याद रखो। और diverging lens means concave lens होता है, ये भी बात याद रखो। इसके साथ ही क्वेश्चन 4 स्टार्ट करेंगे हम, explain the following reaction with one example. ये थोड़ा सा बड़ा है, ये सॉल्व करने में बहुत ईजी है स्टूडेंट, पर ये एक्सप्लेनेशन में बड़ा है, यानी 3 मार्क्स के लिए ज़्यादा ही पेज भरेंगे हमारे। तो कॉम्बिनेशन, डिकम्पोजिशन, डिस्प्लेसमेंट और डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के बारे में पूछा है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं, मैं इसको हटाने वाला हूँ। फर्स्ट देखेंगे हम combination reaction. When two or more reactants combine in a reaction to form a single product, it is called as combination reaction. जब दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट कंबाइन होते हैं और सिंगल प्रोडक्ट हमको अगर देते हैं तो उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहेंगे हम। एग्जाम्पल है magnesium burns in air to form white powder of magnesium oxide as single product. कि मैग्नीशियम को अगर आप बर्न करोगे तो ऑक्सीजन कंबाइन होके मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा। तो दो रिएक्टेंट है और एक ही प्रोडक्ट बन रहा है तो कॉम्बिनेशन हो रहा है। सेकंड है decomposition reaction. The chemical reaction in which two or more products are formed from a single reactant are called as decomposition reaction. Combination reaction के उल्टा एक ही रिएक्टेंट होगा और उससे दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट अगर तैयार हो रहे होंगे तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। चलो उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे, सॉरी एग्जांपल देखेंगे हम। एग्जांपल है at high temperature calcium carbonate decomposes into calcium oxide and carbon dioxide. तो कैल्शियम कार्बोनेट है, हीट मिल गई उसको तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ऊपर जा रहा है। तो देखो दो रिएक्ट, दो प्रोडक्ट है और एक ही रिएक्टेंट है। उसके बाद है थर्ड डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, एक ने दूसरे की जगह अगर डिस्प्लेस कर दी तो the reaction in which the place of ion of a less reactive element in a compound is taken by another more reactive element by the formation of its own ions is called as displacement reaction. Less reactive element है, उसकी जगह अगर मोर रिएक्टिव एलिमेंट ने ले ली तो उसको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। एग्जाम्पल है when zinc granules are added to copper sulfate solution, zinc atoms replaces copper from its solution and zinc sulfate. तो जब जिंक को आपने कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डाला तो जिंक ने कॉपर की जगह ले ली, ये जिंक सल्फेट बन गया और कॉपर को बेचारे को बाहर फेंक दिया और इसमें हीट भी प्रोड्यूस हुई। तो ये है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। और फोर्थ है double displacement reaction. Double displacement reaction में आप क्या होगा, अब ये जो, अ, रिएक्टेंट्स है अब ये बदला लेगा, इसकी जगह इसने अगर रिप्लेस की तो ये भी उसकी जगह ले लेगा, फिर ये कुछ खाली बैठेगा नहीं। तो दोनों ने एक मेक की जगह यानी ऐसे थे ऐसे हो गए, ठीक है। So double displacement reaction, the reaction in which the ions in the reactants are exchanged to form a precipitate are called double displacement reaction. एक में की जगह ले लेंगे सीधे सीधे बात में, वो प्रेसिपिटेट वगैरह वो तो डेफिनेशन में बोलना अच्छा है। एग्जाम्पल है कि सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन है जिसमें सिल्वर नाइट्रेट डाला गया, वो रिएक्ट कर दिए हैं दोनों एक में को forming a precipitate of silver chloride and solution of sodium nitrate. Silver nitrate sodium chloride, silver chloride sodium nitrate, समझ में आ रहा है? ये एजी ने एन ए की जगह ली, एन ए ने एजी की जगह ली, तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन यहाँ पर हमको देखने को मिलती है। उसके बाद क्वेश्चन फिफ्थ है कि explain the role of anomalous behaviour of water in preserving aquatic life in regions of cold climate. Cold climate में जो एक्वेटिक लाइफ है वो अफेक्ट नहीं होती, वो प्रिवेंट होती है, प्रिजर्व होती है, क्योंकि एनामोलस बिहेवियर ऑफ वाटर है। तो इसको अच्छी तरह से एक्सप्लेन करो, ऐसे उनका कहना है। तो in cold regions during winter the temperature of the atmosphere falls well below. अब कोल्ड रीजन में बहुत ही नीचे तक उसका टेम्परेचर आ जाता है, एयर का, एटमॉस्फेयर का, जीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे। As the temperature decreases, the water at the surface of the lakes and ponds starts contracting. जैसे ही जीरो डिग्री के नीचे जब जाएगा तो जो वाटर है लेक के अंदर का वो क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट होना चालू करेगा, क्योंकि सब्सटेंस का, सब्सटेंस की प्रॉपर्टी है हर ऑब्जेक्ट की कि वो जब कूल डाउन होता है तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, ठीक है। Hence the density increases and it sinks to the bottom. वो पानी की डेंसिटी ऊपर जो पानी है उसकी डेंसिटी बढ़ जाएगी, और बढ़ गई मतलब भारी हो गया वो पानी, तो वो नीचे चला जाएगा और नीचे का पानी ऊपर आ रहा है, है ना। This continues till the temperature of all water in the lake becomes 4 degree Celsius. जब तक पूरे लेक का पानी 4 डिग्री सेल्सियस तक नहीं आता तब तक क्या होते जाएगा, ये कंटिन्यूअसली चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा। ओके, चल गया। If the temperature falls below 4 degree Celsius, the water expands instead of contracting. अब क्या होगा, इसके बाद जैसे ही 4 डिग्री सेल्सियस के नीचे आ जाएगा पानी, अब जो ऊपर की लेयर है वो एक्सपांड होने के जगह पर, सॉरी, कॉन्ट्रैक्ट होने के जगह पर एक्सपांड होना स्टार्ट हो जाएगी।
यही तो है एनामोलस बिहेवियर ऑफ वाटर के अगर कूल डाउन है तो कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, बट 4 डिग्री सेल्सियस के नीचे क्या हो जाएगा, एक्सपांड होगा, और एक्सपांड होगा इसका मतलब डेंसिटी क्या होगी, लोअर, और इसलिए वो जो ऊपर का पानी है वो नीचे आएगा नहीं, और ऊपर का पानी क्या बनता जाएगा, बर्फ बनता जाएगा, आइस बनता जाएगा। इसलिए आइस की लेयर ऊपर के ऊपर ही रहती है और नीचे का पानी 4 डिग्री सेल्सियस के इतना ही रहता है, लिक्विड स्टेट में ही रहता है। Hence the upper layer of lake gradually turns into ice, but the water below the ice remains at 4 degree Celsius. ऊपर की लेयर भले ही आइस बन गई, बट नीचे कितना है, 4 डिग्री सेल्सियस ही है, और 4 डिग्री सेल्सियस पे पानी ये कोई लिक्विड में ही रहता है, ये कोई बर्फ नहीं बनता। और इसलिए फिश का, एक्वेटिक प्लांट्स का, एनिमल्स का काम क्या है, पानी में तैरना, तो तैरो भाई, है ना। तो so fish and other aquatic animals and plants can survive in it, इसलिए वो जिंदा रहते हैं। अगर पूरा ही भी पानी बर्फ बन गया तो फिर वो कैसे जिंदा रहेंगे, है ना। उसके बाद क्वेश्चन सिक्स है, observing the figure explain how the formation of rainbow occurs. Figure already देकर है, उसके हिसाब से रेनबो कैसे फॉर्म होता है ये आपको एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। ये भी 3 मार्क्स का वेटेज रखता है। तो हम चलो इसका आंसर देखेंगे कि formation of rainbow is a combined result of refraction, dispersion, internal reflection of light. जो फॉर्मेशन ऑफ रेनबो है देखा जाए उतना इजी नहीं है, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है जिसमें रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट भी है, डिस्पर्जन भी है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी है। It can be seen mainly after a rainfall. जैसे ही रेनफॉल हुआ, जब वाटर के छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स अभी भी एयर में प्रेजेंट है तभी ये देखने को मिलेगा। Small droplets of water acts as a small prisms. When a light rays from the sun enters these droplets, it gets reflected and dispersed. अब जो छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स है, मैं वाटर ड्रॉप भी नहीं बोल रहा, वाटर ड्रॉपलेट्स जो ड्रॉप से भी छोटे होते हैं, वो जो छोटे-छोटे वाटर ड्रॉपलेट्स है वो प्रिज्म के जैसा यूज करते हैं, खुद का प्रिज्म के जैसा वर्क करते हैं। जैसे ही उन पर लाइट रे पड़ती है सन की, तो वो क्या करते हैं, लाइट रे को रिफ्रैक्ट करते हैं और डिस्पर्स करते हैं। Then their internal reflection as shown in figure, and after that once again the light gets refracted while coming out of the droplets. अब पहले ही तो इसका क्या हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया, ये लाइट रे का पहले ही रिफ्रैक्शन हो गया, ठीक है, डिस्पर्जन हो गए, अलग-अलग कलर में डिस्पर्स हो गए। फिर से इनका रिफ्रैक्शन होता है और अलग-अलग कलर में, यानी इंटरनल रिफ्लेक्शन, ये डिस्पर्स हो गए और बाद में फिर से रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, यानी रिफ्रैक्शन, इंटरनल रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन। ये डायग्राम को देख के आपको इजीली इसको ही एक्सप्लेन करना है बस। When light ray enter into the droplet, it get refracted and disperse into 7 colours बोल सकते हो आप।
Then again total internal reflection happens, again these lights turn into droplets and after that the refraction of light happens and we see the spectrum of light, we called it as a rainbow. आप ऐसे भी लिख सकते हो, मैंने तो डाइजेस्ट और टेक्स्ट बुक इसका कंबाइन करके आपको पहले ही बताया कि उसका यूज करके मैंने लिखा है। So all this three processes together produce the rainbow, वो रेनबो को प्रोड्यूस करते हैं। इसमें अगर आपको कलर्स वगैरह के नाम यूज करना है तो आप यूज कर सकते हो। मैंने जहां पर जगह बच सकती है, जहां पर मेहनत बच सकती है, वहां पर मैंने बताया। अब जो ब्रिलियंट स्टूडेंट होंगे, जिनको बहुत ही पढ़ाई का शौक है, अच्छी बात है, तो उन्होंने ज़्यादा भी लिख सकते हैं। ऐसा मैं बोल नहीं रहा हूँ कि बस इतना ही लिखना है, एक्स्ट्रा लिखने वाले का तो welcome है, बहुत ही अच्छी बात है, वो तो मैं भी खुश हो जाऊँगा। बट मैं कम से कम वर्ड्स यानी मिनिमम कितना लिखना चाहिए उतना मैं बता रहा हूँ। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन सेवंथ है, on the basis of height of the satellite explain the orbit of satellite. Last जो हमारा स्पेस मिशंस लेसन है उस पर ये बेस्ड है, क्या LEO, L E O, M E O, H E O, उनको हमको एक्सप्लेन करना है, और जो कि मैंने एक्सप्लेन कर भी दिया है। तो इसमें तो मेरा पूरा पेज ही चला गया कि सेवंथ क्वेश्चन का फर्स्ट है एच ई ओ देखेंगे हम। क्या if the height of the satellite orbits above the earth surface is greater than or equal to 35,780 kilometre, the orbit is called high earth orbit. अगर कोई सैटेलाइट है वो अगर 35,780 किलोमीटर ऊपर जा रहा है, उसकी हाइट उतनी है अर्थ के ऊपर, तो उसको हाई अर्थ ऑर्बिट कहेंगे हम। This type of satellite will take around 24 hours to complete one revolution. ये जो सैटेलाइट है ना, ये इसको 24 आवर्स लगते हैं, और अर्थ को भी कितने लगते हैं 24 आवर्स, है ना। जस्ट इसलिए मैंने लिखा है just same as earth, earth के जितना ही। And it also revolves around the earth parallel to its equator. वो अर्थ को, इक्वेटर को पैरेलल भी अगर घूमता है, और अर्थ भी घूम रही है 24 आवर्स, सैटेलाइट भी घूम रहा है 24 आवर्स, इसलिए वो हमको क्या लगेगा, it seems to be stationary, ऐसा लगेगा कि वो रुका हुआ है। और hence it is called as geosynchronous satellite, इसको जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट भी कहा जाता है। सेकंड है मीडियम अर्थ ऑर्बिट। तो if the height of the satellite orbit above the earth surface is in between 2000 kilometer and 35,780 kilometer, the orbit called medium earth orbit. अगर कोई सैटेलाइट है जो अर्थ के ऊपर 2000 किलोमीटर से लेकर 35,780 किलोमीटर के बीच में अगर रिवॉल्व कर रहा है तो उसको medium E O, medium earth orbit कहते हैं। जैसे कि एम ई ओ के दो टाइप है, इक्वेटर को भी घूमता है और पोलर रीजन को भी घूमता है। So elliptical medium earth orbits passing over the polar region are used for the study. Polar region की study करने के लिए पोलर ये अवेलेबल है। Such satellites complete their one revolution in 2 to 24 hours. 2 से 24 घंटे, 2 से लेकर 24 आवर्स तक वो अच्छी तरह से रिवॉल्व कर लेते हैं।
यानी कि देखो उसकी स्पीड कितनी होगी, सिर्फ 2 आवर्स में ही कंप्लीट कर दे रहा है वो। ओके, और थर्ड है लो अर्थ ऑर्बिट, जो जिसको एल ई ओ कहते हैं, कि इफ यहाँ पर मैंने डायग्राम का भी यूज़ किया है, डायग्राम का यूज़ मुझे लगा क्या कर सकते हैं इसलिए वहाँ पर किया, और ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है इसलिए जो डायग्राम इजी लगे और 3 मार्क्स के ऊपर, यानी कि 2 मार्क्स के ऊपर, 3 से 3 4 5 ये मार्क्स के अगर क्वेश्चन रहे ना, फिर तो उसको छोड़ना ही नहीं। डायग्राम अगर आपको आती है ना तो निकाल लेनी चाहिए। तो लो अर्थ ऑर्बिट है, if the height of the satellite orbits above the earth surface is in between 180 to 2000 kilometre are called as low earth orbit. अगर सैटेलाइट की जो हाइट है वो 180 से लेकर 2000 किलोमीटर के बीच में है तो उसको एल ई ओ कहा जाता है, और उनका वन रिवॉल्यूशन सिर्फ 90 मिनट्स में ही खत्म होता है। International space station and Hubble telescope also revolve in low earth orbit. जो इंटरनेशनल हब अपना स्पेस स्टेशन है और जो हबल टेलीस्कोप है ये इस रेंज में घूमते हैं, रिवॉल्व करते हैं। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन 8 है उसमें ही कि observe the figure and answer the following. Figure देकर अब इलेक्ट्रिक मोटर और इलेक्ट्रिक जनरेटर इनकी फिगर नॉर्मली सेम ही दिखती है, है ना। तो यहाँ पर ध्यान देना चाहिए अपने बस। यहाँ पर अगर एम्पलीफायर बताकर है तो वो जनरेटर है, और यहाँ पर बैटरीज वगैरह बताकर है, या सॉरी बैटरीज बोल रहा की बताकर है तो वो मोटर है, ठीक है। नहीं तो नॉर्मली अचानक ऐसा समझ में नहीं आता कि वही डायग्राम है क्या, तो इसलिए वो एक शॉर्ट मेथड मैं बता रहा हूँ आपको। तो इसमें 3 क्वेश्चन है, पहले तीनों क्वेश्चन हम देखेंगे। Identify the machine shown in the figure. So machine कौन सी है ये आपको पहचाननी है। सो उसका आंसर भी बता देता हूं मैं कि the machine shown in the figure is generator. On which principle does this equipment work? So the working of an electric generator is based on the principle of electromagnetic induction. यहाँ तक के आंसर ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक भी लिख सकते थे, बट थोड़ा सा अगर एक्सप्लेनेशन आता होगा ना तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ज़्यादा बड़े-बड़े नहीं है वो क्वेश्चंस। तो कौन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है? So the working of an electric generator is based on principle of electromagnetic induction पे है ये, और उसको थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन किया है कि when the coil of an electric generator rotates in a magnetic field the current is induced in the coil. अगर इलेक्ट्रिक जनरेटर में मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में कॉइल अगर रोटेट करोगे आप तो करंट तैयार हो जाएगा, प्रोड्यूस हो जाएगा, और this induced current then flows in the circuit connected to the coil. और वही जो करंट तैयार हो रहा है वो करंट कहां पर घूमेगा? उस, ये देखो ये मैग्नेट है, इसमें ये कॉइल को अगर आपने घुमाया तो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से मैग्नेटिज्म तैयार होता है, वैसे ही मैग्नेटिज्म की वजह से भी इलेक्ट्रिसिटी तैयार होनी ही चाहिए। इसलिए ये मैग्नेट के बीच में कॉइल को क्या किया जाता है, फास्ट में रोटेट किया जाता है, और वो रोटेट करते करते क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी तैयार होगी और सर्किट में फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगी, और ये एम्पलीफायर क्या बताएगा, डिफ्लेक्शन बताना स्टार्ट कर देगा। तो इसलिए वो जनरेटर है।
थर्ड क्वेश्चन है state the use of equipment. तो ये कहाँ पर यूज नहीं होता ये पूछना चाहिए था, क्योंकि इलेक्ट्रिक जनरेटर लगभग हर इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में यूज करते हैं। और उसके कुछ नाम लिखे हैं मैंने कि the electric generator is use in an electric heater, refrigerator, electric iron, washing machine, electric fan, AC. जहां पर जो नाम आपको याद आए वो लिख सकते हो आप। जो बड़े-बड़े इक्विपमेंट्स है उसमें तो उसको यूज़ किया ही जाता है। और इसी तरह से हम आ गए सिर्फ लास्ट क्वेश्चन के दो ही बचे हैं। क्वेश्चन फोर्थ जो फाइव मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन है, यानी वन, क्वेश्चन वन है उसमें कि in the extraction of aluminium. तो एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने मेरे students को बोला भी था कि इसको अच्छी तरह से रीड करो, क्योंकि हर एग्जाम में इस पर कुछ ना कुछ तो भी बेस आता ही है। और ये पेपर मुझे पर्सनली अच्छा लगा क्योंकि इसमें अच्छी वैरायटी थी क्वेश्चंस की, और क्वेश्चन की वैरायटी होना ही चाहिए, तभी तो प्रैक्टिस का मजा है, है ना। तो एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम में उन्होंने फोर क्वेश्चन पूछे हैं। फर्स्ट है cathode reaction in electrolytic reduction of alumina. तो एल्यूमिना के इलेक्ट्रिक रिडक्शन के लिए कैथोड रिएक्शन पूछी गई है। सो फाइव मार्क्स मैंने लिखा है, क्वेश्चन फोर का फर्स्ट देख रहे हैं हम। सो कैथोड रिएक्शन है A L three positive charge है, प्लस उसको थ्री इलेक्ट्रॉन कहाँ पर मिले, कैथोड के पास से। और तब जब थ्री इलेक्ट्रॉन मिल गए तो इसके चार्जेस खत्म हो जाएंगे और ये एल्यूमिनियम मिल जाएगा, जिसको रिडक्शन कहते हैं हम। कैथोड रिएक्शन में रिडक्शन होती है। उसके बाद write the function of formula of cryolite in the extraction of aluminium. ठीक है, तो मैंने क्रायोलाइट और फ्लूरोस्पार भी लिख दिया, क्योंकि फ्लूरोस्पार और क्रायोलाइट दोनों भी हम ऐड करते हैं उसका मिक्सचर का टेम्परेचर लो डाउन करने के लिए। So cryolite N A three A L F six, देखो यहां पर एक क्वेश्चन का आंसर मिल गया, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिख लिया हमने, हाँ, N A three A L F six cryolite and fluorspar C A F two are added in the mixture of alumina to lower its melting point up to 1000 degree Celsius. Alumina का मेल्टिंग पॉइंट है greater than 2000 degree Celsius, but अगर आपने क्रायोलाइट और फ्लूरोस्पार ऐड किया है उसमें तो उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 1000 डिग्री सेल्सियस तक गिर जाएगा। ठीक है, तो इसलिए हम क्रायोलाइट और फ्लूरोस्पार ऐड करते हैं। उसके बाद थर्ड है draw diagram of extraction of aluminium. मेरे ख्याल से ये टू मार्क्स के लिए होनी होगी, ये वन वन वन, ओके, क्योंकि डायग्राम थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है कही जा सकती है, बट वो फ्रॉथ फ्लोटेशन मेथड की इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ही ईजी है। तो देखो स्टूडेंट, इसमें एक स्टील टैंक होती है, स्टील टैंक के अंदर की लाइनिंग जो है ग्राफाइट से बनी होती है, ठीक है, जो कैथोड की तरह यूज करते हैं हम, जो निगेटिव टर्मिनल को कनेक्टेड है। पॉजिटिव टर्मिनल को ग्राफाइट के ही रॉड्स कनेक्टेड है जो एनोड की तरह यूज होंगे।
ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मिक्सचर ऑफ एल्यूमिनियम या सॉरी एल्यूमिना, क्रायोलाइट और फ्लूरोस्पार ऐड किया जाता है, जिसका टेम्परेचर मेल्टिंग पॉइंट अभी के पीरियड में 1000 डिग्री सेल्सियस होगा, क्योंकि क्रायोलाइट और फ्लूरोस्पार ऐड किए नहीं करते थे तो 2000 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा होता था। ओके, जब इसमें से आप इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करना स्टार्ट करते हो तो तब क्या होगा, नीचे में एल्यूमिनियम आपको मोल्टन स्टेट में मिल जाएगा, ठीक है, और ये जो बाहर आउटलेट दिया गया है वहां से मोल्टन एल्यूमिनियम निकल जाएगा। तो इस टाइप से ये डायग्राम अच्छी तरह से आप याद करो, इसका काम आएगा ही, ये मैं गारंटी से बोलता हूँ। ये 2023 में इस पर कम से कम 4 मार्क्स तो भी आएंगे ही, 4 मार्क्स का क्वेश्चन तो यहाँ पर तैयार रहेगा, कम से कम बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, अच्छा टॉपिक है और ये एक वेराइटी वाला क्वेश्चन है जो जिसमें थोड़ी सी ताकत लगती है। तो और उसको याद करने के लिए हॉल्स मेथड, बेयर्स मेथड, ये कुछ ज़्यादा उतने हार्ड भी नहीं है। फिर फोर्थ है write the anode reaction in electrolytic reduction of alumina. अब कैथोड रिएक्शन पूछे थे, अब एनोड रिएक्शन पूछे। सो एनोड रिएक्शन के लिए है twice O two minus oxygen जा रहा है क्योंकि ए एल ओ टू है एल्यूमिना, उसमें इसका ऑक्सीडेशन होगा, मतलब ऑक्सीजन के दो और इलेक्ट्रॉन उसके जो है ये 2 और ये 2, 4 इलेक्ट्रॉन ये उसमें से अलग हो जाएंगे। तो ये एनोड रिएक्शन है, इसको ऑक्सीडेशन हम दिखाएंगे। इसके बाद स्टूडेंट जहां पर मजा आने वाला है वो है last question, complete the table. देखा जाए उतना इजी नहीं है ये, अगर आपकी बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस हुई होंगी ना आईयूपीएसी नेम की, तभी इसको सॉल्व करने की हिम्मत आपने करनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि देखो कॉमन नेम है, जो कॉमन नेम है ना उसमें मुझे मेहनत गई। आईयूपीएसी नेम का तो फॉर्मूला हमको पता है कि वो मेथड्स पता है कि अब वो 10 तक के नाम याद रखो, पेरेंट्स नेम, फिर प्रीफिक्स है, सफिक्स है, ओ एच होगा तो ओल यूज़ करो, है ना, ए सी एच ओ ए होगा तो ए एल यूज़ करो। तो ये, ये तो आईयूपीएसी नेम के रूल्स है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं। बट मेन तकलीफ जाती है कॉमन नेम में, वो नहीं पता। तो यहाँ पर कंप्लीट the table है, 5 मार्क्स के लिए है, जहाँ पर कॉमन नेम देकर है स्ट्रक्चरल फार्मूला और आईयूपीएसी नेम। कभी कॉमन नेम नहीं देकर है तो कभी स्ट्रक्चरल फार्मूला, तो कभी आईयूपीएसी नेम। अब इसके थोड़े से शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह देखे जाए तो मीथेन होगा तो आपको सिंगल सी यूज करना पड़ेगा, ईथेन होगा तो डबल सी यानी कार्बन। तो ये एक टेक्निक है। दूसरी बात प्रोपेन 2 1 है यहाँ पर, इसका मतलब प्रोपेन में कितने हैं, मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, 3 कार्बन एटम है और उसके जो मिडल है उसको एक बॉन्ड लगकर है, ठीक है, उसमें एक फंक्शनल ग्रुप ऐड होगा दूसरे नंबर पर। तो ये थोड़े बहुत शॉर्ट ट्रिक्स है। बाकी मैंने तो जो सॉल्व उसको कर रखा है और जो ब्लैक में देकर है वो उसके आंसर है और जो ब्लू में देकर है वो क्वेश्चन में ही थे। इस तरह से स्टूडेंट मैंने थोड़ी वेराइटी वगैरह का यूज़ करके पेन, ब्लैक और ब्लू पेन का यूज़ किया, मैंने मार्जिन्स के लिए पेंसिल का यूज़ किया, मैंने राइट साइड में भी थोड़ी सी पेंसिल के लिए पेंसिल का यूज़ करके जगह छोड़ दी, थोड़ा सा डेकोरेटिव भी लगना चाहिए।
सो देखो स्टूडेंट, इथिलीन है, C S two C S two double bond, तो उसको इथीन कहेंगे। अगर सिंगल बॉन्ड होगा तो ए एन ई, डबल बॉन्ड होगा तो ई एन ई, ट्रिपल बॉन्ड होगा तो वाई एन ई। जैसे कि यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, इथाइन है ना, जिसको एसिटिलीन कहते हैं। एसिटिक एसिड जो है उस जिसको इथेनॉइक एसिड, ऑइक एसिड कब कहते हैं हम, जब सी ओ ओ एच ग्रुप लगेगा तो, इसलिए C S three C O O H. फिर है methyl alcohol, C S three O H, जिसको मिथेनॉल कहते हैं। इथिल अल्कोहल को फिर, अब मिथिल अल्कोहल मिथेनॉल, अब यहाँ पे देखो मुझे इसका क्वेश्चन का आंसर नहीं पता था, मैंने क्या किया, इथेनॉल है मिथेनॉल है, इथिल अल्कोहल है तो फिर ये मिथिल अल्कोहल होगा, है ना। समझ में आ रहा है ना, आप <clears throat> समझो उसको लिंक कैसे कंसिडर करते। उसके बाद <clears throat> मिथिल अल्कोहल जो था, जिसको मिथेनॉल, उसका C S three O H था, तो इथेनॉल का क्या रहेगा, C S three C H two O H, एक सी एच टू की चेन बढ़ जाएगी। प्रोपेनॉल क्या होगा, C S three C H two C H two O H, है ना, क्योंकि दो कार्बन के सी एच टू के चेन्स बढ़ जाएंगे। उसके बाद है एसिटल्डिहाइड, इथेनॉल, इथेनॉल है ये क्योंकि C H O group add हुआ है। फिर एसीटोन, प्रोपेन टू वन, ये यहां पर तो भी चलो एक बात में ध्यान में नहीं आएगा, कॉमन नेम हार्ड है एक बार का, बट ये दोनों हार्ड नहीं है। आपको अगर ये पता होगा तो आप स्ट्रक्चरल फॉर्मूला निकाल सकते हो, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होगा तो आई यू पी ए सी नेम निकाल सकते हो। प्रोपेन सी एस थ्री, ये तीन बार सी दे दो, टू दूसरे हिस्से में, और वन के लिए ऑक्सीजन रहता है, याद रखो। और जितने भी बॉन्ड बाकी है उसमें एच दे दो, है ना। फिर है ethyl methyl ketone, ethyl methyl ketone में ब्यूटेन टू वन, ये देखो वन मतलब ऑक्सीजन, टू मतलब दूसरे नंबर पर, तो ब्यूटेन मतलब चार, एक दो तीन चार कार्बन, दूसरे नंबर पर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड रहता है इसलिए डबल बॉन्ड, और जितने भी बचे हुए हैं वहां पर हाइड्रोजन दे दो, दो चाहिए दो दे दो, तीन चाहिए तीन दे दो, नहीं चाहिए नहीं दो, समझ में आ रहा है ना। फिर है इथेलामाइन या इथिल अमाइन, जिसको इथेनामाइन कहेंगे हम, C S three C H two N H two लगेगा इसको। और फिर है एन प्रोपिल क्लोराइड, जिसको क्लोरोप्रोपेन कहेंगे हम, क्योंकि इसमें हेलोजन अगर लगा तो उसका नाम पहले आता है, और सभी सिंगल बॉन्ड है इसलिए सिंगल बॉन्ड ही, ठीक है। तो स्टूडेंट ये था हमारा बोर्ड practice paper. होप करता हूँ आपको मेरा एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। मुझे आप कमेंट में जरूर बताएं मेरा एक्सप्लेनेशन कैसे लगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, टिल then बाय।